रोज़ के नाश्ते से बोर हो गए हैं तो आप ये टेस्टी idli सैंडविच बना करके देखिएगा। हेलो एवरीवन, आज मैं आपके साथ एक टेस्टी breakfast रेसिपी शेयर कर रही हूँ, तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर ये एक बाउल दही लिया है, ये थ्री फोर्थ कप है। इसी के साथ हम लेंगे सूजी। जितना हमने दही लिया है उतना ही हमने सूजी ली है और ये मोटे वाली सूजी है। दही और सूजी को हम मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर मैं इसमें डाल रही हूँ दही और इसी के साथ हम इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे और इन तीनों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब हम सूजी को 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट के लिए रखेंगे।
तो इसे हम साइड में रख देते हैं रेस्ट के लिए। और अब हम स्टफिंग की तैयारी करते हैं, जिसके लिए मैंने एक पैन लिया है और इसमें डालेंगे हम वन टेबलस्पून ऑयल। ऑयल के गर्म होने पे अब हम इसमें डालेंगे मस्टर्ड सीड्स, जीरा, सौंफ और ये साबुत धनिया, जिसे हमने थोड़ा सा क्रश कर लिया है। और इन सबको हम ऑयल में अच्छे से मिक्स करेंगे, जिससे कि इनका फ्लेवर ऑयल में आ जाए। अब इसमें जाएगा वन मीडियम साइज़ प्याज, जिसे हमने एकदम बारीक कट किया है और इसी के साथ हमने एक हरी मिर्च ली है और ये तीखी वाली हरी मिर्च है। प्याज को हम दो से तीन मिनट तक लो फ्लेम पर भूनेंगे और इसमें डालेंगे हम टू टीस्पून नमक। नमक आप अपने स्वाद अनुसार ले सकते हैं। प्याज को हम दो से तीन मिनट तक गोल्डन कलर का होने तक फ्राई करेंगे। अब इसमें जाएगा लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर और थोड़ा सा हमने हींग डाला है। हींग का फ्लेवर इसमें बहुत ही अच्छा आता है, आप इसे स्किप मत कीजिएगा। इन सबको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हमने लिया है एक उबला हुआ आलू और थोड़ी सी यहाँ पे उबली हुई मटर ली है। आलू और मटर को हम मैश कर लेंगे। इसमें डाला है हमने टू टेबलस्पून हरा धनिया और इन सबको हम मिला देंगे। आलू के इस मिक्सचर को अच्छे से मिलाने के बाद अब इसमें डालेंगे हम एक नींबू का रस। नींबू का रस डालने के बाद इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे और फ्लेम को ऑफ कर देंगे।
और 10 मिनट के रेस्ट के बाद ये देखिए सूजी अच्छे से फूल चुकी है। तो अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करेंगे। तो अभी मैंने यहाँ पर वन फोर्थ कप पानी लिया है, इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। वन टेबलस्पून पानी मैं इसमें और ऐड कर रही हूँ। और ये देखिए ये बैटर अच्छे से बन चुका है। अब हम इसमें इनो मिलाएंगे। तो वन टीस्पून हम इसमें इनो फ्रूट सॉल्ट ऐड करेंगे।
थोड़ा सा हम इसके ऊपर पानी डालेंगे और इसे हम हल्के हाथों से मिक्स कर लेते हैं। इनो मिक्स करने के तुरंत बाद ही हम इस बैटर को स्टीम होने के लिए रखेंगे। तो इस idli sandwich को बनाने के लिए हमने ये चार कटोरी ली है। इन्हें हम ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। तो दो से तीन टेबलस्पून बैटर हम एक कटोरी में डालेंगे और बैटर डालने के बाद हम दो से तीन बार इन्हें टैप कर देंगे और अब हम इन्हें स्टीमर में रखेंगे।
तो मैंने यहाँ पे कढ़ाई में पानी डालकर रखा है और ये अच्छे से गर्म हो चुका है। इससे इसमें हम ये स्टैंड लगा देंगे और जो पानी हमने डाला है ये स्टैंड की हाइट तक है और अब ये idli की कटोरी हम इसमें रख देंगे। और अब हम इन रवा idli को स्टीम में बनाएँगे। तो कढ़ाई को हम कवर कर देते हैं और कढ़ाई में से स्टीम ना निकले इसलिए मैंने इस प्लेट पर भी वज़न रख दिया है। और फ्लेम को हमने मीडियम कर दिया है। मीडियम फ्लेम पर हम 10 मिनट तक idli को पकाएँगे। तो मैंने यहाँ पे इन्हें 12 मिनट के बाद चेक किया है। 12 मिनट के बाद ये देखिए, अब हम इन idli को चेक कर लेते हैं। तो टूथपिक एकदम क्लीन आई है, idli बन करके तैयार है। तो इन्हें हम बाहर निकाल लेते हैं। और अब हम इन्हें 10 मिनट के लिए ठंडा होने को रखेंगे। अलग कर लेंगे कटोरी से और इसे हम टैप करते हुए बाहर निकाल लेंगे। तो ये देखिए, idli एकदम इजीली डिमोल्ड हो गई है। और ये देखिए, idli बहुत ही अच्छे से निकल चुकी है। अब हम इन्हें कट करेंगे। तो नाइफ से इस तरीके से हम इसे कट करेंगे। जब idli एकदम अच्छे से ठंडी हो जाएगी तभी आप इसे कट कीजिएगा, नहीं तो ये टूट सकती है। और ये देखिए, idli को हमने कट कर लिया है। अब हम इस पर स्टफिंग लगाएँगे। तो एक चम्मच हमने ये आलू की स्टफिंग ली है, इसे हम इस तरीके से प्रेस करते हुए चारों तरफ लगा देंगे। और जो idli का ऊपर का हिस्सा था उसे हम कवर कर देते हैं। स्टफिंग को हम ज़्यादा नहीं डालेंगे क्योंकि जब हम इन्हें फ्राई करेंगे तो ये टूट सकती है। एक चम्मच हमने स्टफिंग ली है, इसे हम अच्छे से फैला देंगे और दूसरे भाग से हम इसे कवर कर देंगे। हम इन्हें थोड़ा सा क्रिस्पी करेंगे। तो idli को क्रिस्पी करने के लिए हमने एक फ्राई पैन लिया है। इसमें डालेंगे हम वन टीस्पून ऑयल। ऑयल के गर्म होने के बाद इसमें हम डालेंगे थोड़े से सफ़ेद तिल और थोड़ी सी राई। आप चाहें तो इसमें आप राई का ही तड़का लगा दें। तो अब हम इसमें ये रख देते हैं। idli का जो ऊपर का पार्ट है उसे हम नीचे रखेंगे और ये देखिए, इस तरीके से प्रेस करते हुए हम idli को क्रिस्पी कर लेंगे।
वन टीस्पून ऑयल मैंने और डाला है। idli नीचे से अच्छे से सिक चुकी है तो अब हम इसे फ्लिप कर लेते हैं। और ये देख सकते हैं idli का कितना अच्छा कलर आया है, एकदम गोल्डन ब्राउन कलर आ चुका है। तो नीचे से भी हम इसे इतना ही क्रिस्पी बना लेंगे। और ये हमारा हेल्दी और टेस्टी नाश्ता बन कर के तैयार है। आप भी इस हेल्दी नाश्ते को एक बार ट्राई कीजिएगा और रेसिपी पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.